सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल Tech Gyan Pitara को और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंचता रहे।
दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Tech Gyan Pitara में फिर से एक बार। दोस्तों आज मैं फिर ज़बरदस्त कैमरा आपके लिए लेके आया हूं। आज मैं इस वीडियो में कंप्लीट अनबॉक्सिंग करूंगा cp plus का 4G बुलेट कैमरे का, जो 4G SIM को सपोर्ट करता है। किसी भी कंपनी हो, जियो का हो, एयरटेल का हो, आइडिया वोडाफोन का हो, किसी भी कंपनी का 3G SIM हो या 4G SIM हो, वो सपोर्ट करता है। उसके बाद आप अपने आईफोन या एंड्रॉयड में क्लियरली इस कैमरे को अपने मोबाइल पे व्यू कर सकते हैं एप्लीकेशन के थ्रू। कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, कैसे इसको इंस्टॉल करना है, क्या है इसकी पूरी खासियत, हम समझेंगे धीरे धीरे वीडियो में। सबसे पहले अनबॉक्स करके मैं आपको दिखाता हूं कि किस टाइप का ये पूरा कैमरा आता है और जो बॉक्स आता है वो ज़बरदस्त तरीके से आज का देखिए इसका जो एप्लीकेशन है इस पर मेंशन है ezykam+ plus. ezykam+ plus के ही थ्रू आप इसको मोबाइल पे डायरेक्ट ऑनलाइन देख सकते हैं। जो मॉडल नंबर है आपको दिख जाएगा CP-V32G, ठीक है, ऊपर में। और इसका जो एमआरपी है वो आपको 7800 का दिख जाता है, बट आपको अमेजन में ये 3700 का मिल जाता है। मैं नीचे लिंक दे दिया हूँ, उससे वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। ये 3 मेगापिक्सल वीडियो को सपोर्ट करता है, H265 कंप्रेशन है, इसका मतलब आपका जो मेमोरी कार्ड है उसमें रिकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा आने वाली है, ह्यूमन डिटेक्शन का।
ये टू वे ऑडियो को सपोर्ट करता है, यानी कैमरे के पास से आवाज़ सुन भी सकते हैं और कैमरे के पास आवाज़ बोल भी सकते हैं।
दोस्तों दो, देखिए दोस्तों इनबिल्ट सायरन का सिस्टम ये काम कैसे करता है मैं आपको बताऊंगा। बिल्ड इन स्पॉटलाइट है, 4G SIM को सपोर्ट करता है, यानी किसी भी 3G या 4G SIM को आप लगा, लगा सकते हो, जियो का, एयरटेल का या आइडिया वोडाफोन का। फुल कलर विजन है, यानी रात में आपको नाइट विजन में ब्लैक एंड व्हाइट नहीं दिखेगा, इसमें पूरा कलर व्यू मिलेगा आपको। ऑन विप सपोर्टेड है, रियल टाइम नोटिफिकेशन आपको मोबाइल पे मिलने वाला है।
आप मेमोरी कार्ड कितना लगा सकते हो दोस्तों, दो सौ छप्पन जीबी तक ये सपोर्ट करता है, आप मेमोरी कार्ड लगा सकते
तो मेरे पास ये चौंसठ जीबी का मेमोरी कार्ड है, इसको मैं इस पे लगाऊंगा। और एक जियो का, देखिए दोस्तों एक जियो का सिम है, इसको भी हम इस कैमरे में लगाएंगे और अपने मोबाइल पे देखेंगे कि ये ऑनलाइन कैसे दिखता है। ठीक है, चलिए सबसे पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि कैमरा कैसा दिखता है और इसके अंदर क्या-क्या हमें मिल जाता है। जैसे ही आप बॉक्स को ओपन करेंगे दोस्तों, ये तो थोड़ा सा प्रोटेक्शन मिल जाता है और ये आपको यूजर मैनुअल मिल जाता है। मैनुअल को जैसे साइड करेंगे तो सबसे फर्स्ट टाइम यहाँ पे आपको इस टाइप का कैमरा दिख जाएगा cp plus का। देखिए इसको चारों तरफ से इसको लगा सकते हो, वाटर प्रूफ है, फुल्ली वाटर प्रूफ है और ये IP camera है। कहीं आप इसको आप अपने एनवीआर पे भी लगा सकते हो, ठीक है, एनवीआर पे भी आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो और सिंपली एक कैमरा भी आप इसको लगा के सिम लगा के, 4G SIM लगा के आप अपने मोबाइल पे लाइव इसको देख सकते हो। और इसमें मेमोरी कार्ड लगाने का भी ऑप्शन है। जैसे मैं इसको पीछे करता हूँ, देखिए यहाँ पे मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन है, मेमोरी कार्ड भी इसमें लगाते हैं, इसके अंदर सिम भी लगता है, रीसेट का बटन भी इसी के अंदर में रहता है, ठीक है। यहाँ पे आपको दो स्क्रू लगाने का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे एक स्क्रू लगाने का ऑप्शन मिल जाता है। लगाने का ऑप्शन क्यों है दोस्तों? देखिए यहाँ पे एक स्टैंड मिल जाता है कैमरे के साथ, हमें एक ये स्टैंड मिल जाता है, इसके साथ दो स्क्रू मिल जाता है, इसके ऊपर इस टाइप से कैमरे को आप हैंग कर सकते हो, ठीक है। तो हैंग करने के लिए आपको स्टैंड भी मिल जाता है और उसके बाद इस पे आपको मिलेगा एक एडॉप्टर जिसके थ्रू आप इस कैमरे को करेंगे स्टार्ट। और इसके साथ इस टाइप का वाटरप्रूफ जैकेट मिल जाता है, क्योंकि कैमरा वाटरप्रूफ है, वाटरप्रूफ जैकेट मिल जाता है और इस टाइप के कुछ हैंगिंग के लिए आपको स्क्रू मिल जाता है, ठीक है। चलिए फटाफट इस कैमरे को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि इसके लिए इसको मोबाइल पे आप कैसे व्यू करेंगे। कैमरे की जो क्वालिटी है दोस्तों बहुत अच्छी है, इसका लेंस की जो क्लैरिटी है वो भी ज़बरदस्त है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा इसकी क्लैरिटी और इसको चालू करके दिखाऊंगा मोबाइल पे वीडियो को देखते। ये simple plug and play camera है दोस्तों, cp plus के तरफ से आने वाला ये है प्लग एंड प्ले कैमरा, ठीक है। डायरेक्ट आप इसको एडॉप्टर लगाएंगे और सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड लगाएंगे और आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से ऑनलाइन हो जाता है। कहीं आप इसमें जो जो भी आप सिम लगा रहे हो, कोशिश करिए आप पहले से जान लें कि इस सिम में इंटरनेट अवेलेबल है कि नहीं। इंटरनेट होगा तो फटाफट ये कैमरा ऑनलाइन हो जाता है और आपके मोबाइल पे आ जाता है। चलिए मैं सबसे पहले इस कैमरे में सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड आपको लगा के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसके अंदर सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड लगाने के लिए इस टाइप का स्क्रू ड्राइवर आपको यूज़ करना रहेगा, छोटा वाला, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे इस सभी स्क्रू को निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने ये चारों स्क्रू निकाल लिया। उसके बाद धीरे से इसको आप ऐसे उठाएंगे तो ये निकल जाता है। स्क्रू इसी के ऊपर लगा हुआ है। ये देखिए रीसेट का बटन है। जैसे ही आप पावर इसको देते हैं तो रीसेट के बटन को पाँच से दस सेकेंड आप जब क्लिक करके रखेंगे तो अपने आप ये आवाज़ करेगा कि ये रीसेट हो चुका है। इसका मतलब यहाँ ये रीसेट का बटन है। और देखिए ये सिम लगाने का ऑप्शन है, ये मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन है। मैं फटाफट सिम और मेमोरी कार्ड लगा देता हूँ। देखिए ये स्पीकर है, यहीं से आपको आवाज़ आएगा। और इसके सामने की तरफ आप जब देखेंगे कैमरे के तो यहाँ पे आपको छोटा होल दिखेगा, ये होल आपका माइक है, ठीक है। ये टू वे ऑडियो को सपोर्ट करता है, इसलिए माइक और स्पीकर दोनों दिया हुआ है इसमें। चलिए फटाफट हम सिम लगा लेते हैं और मेमोरी कार्ड इस पर इंस्टॉल कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मेमोरी कार्ड और सिम लगाना बहुत आसान है। मेमोरी कार्ड को आपको ऐसे रखना है, इस पे दिया हुआ है ऑप्शन कैसे रखना है। देखिए सिंपली मैं इस पे यहाँ लगाता हूँ मेमोरी कार्ड और इसको थोड़ा सा पुश करूँगा तो मेमोरी कार्ड लग जाता है, थोड़ा सा पुश करूँगा तो ये मेमोरी कार्ड निकल जाता है, ठीक है। तो मैं पहले ये मेमोरी कार्ड को लगा देता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा दबाऊँगा तो ये मेमोरी कार्ड लग जाता है। फिर उसके बाद सिम को आपको ऐसे पकड़ना है, देखिए इस टाइप से पे आप इसको हल्का सा इसको पुश करेंगे तो ये लग जाता है। बहुत ही आसानी से आपका सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड इंस्टॉल हो जाता है। मैं फटाफट इसको लगा लेता हूँ और कैमरा को स्टार्ट करके देखते हैं। दोस्तों ये देखिए मैंने यहाँ पे चारों स्क्रू लगा दिया है। अब चलिए इसको पावर देते हैं। दोस्तों अभी तक इस वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है और वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो एक लाइक कर दीजिए यार, फ्री का लाइक है, ऐसे नीचे लाइक का बटन है, लाइक को क्लिक कर दीजिए और आगे बढ़िए। चलिए आपने लाइक कर दिया है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों कैमरे को चालू करने के लिए जो एडाप्टर मिला है वो एडाप्टर को मैं लगा देता हूँ पावर पे, और डायरेक्ट जो देखिए ये पिन है यहाँ पे पावर देने का ऑप्शन है, यहाँ पे जैसे ही हम पावर दे देंगे तो आपका ये कैमरा चालू हो जाता है। ये देखिए यहाँ पे लाइट जलना स्टार्ट हो गया है, ये देखिए यहाँ पे, तो यहाँ से समझ में आ जाएगा कि आपका कैमरा स्टार्ट हुआ है कि नहीं। ये यहाँ पे लाइट चालू हो गई है, ये देखिए स्टार्ट 4G मोड,
The network is connecting.
देखिए नेटवर्क कनेक्टेड हो गया है। देखिए यहाँ
दोस्तों जैसे ही आप सिम कार्ड लगा के कैमरा स्टार्ट करते हैं, कोशिश करिए कि एक वैलिड सिम ही इस पे लगाए जिसमें पहले से इंटरनेट हो और इंटरनेट का रिचार्ज पहले से इस पे रहे, वैसे ही सिम कार्ड इसमें लगाए। देखिए जैसे ही सिम कार्ड आप लगा के इसको स्टार्ट करते हो तो ये लाइट ब्लिंक करने लगता है। ब्लिंक करने का मतलब अभी इंटरनेट कनेक्ट हो रहा है। जैसे ही इंटरनेट कनेक्ट हो जाएगा तो आपका ये जो ब्लिंकिंग दिखा रहा है ये येलो लाइट ब्लिंक करना बंद कर देगा।
देखिए नेटवर्क कनेक्शन सक्सीडेड। दोस्तों कैमरा लगाने के 15 से 20 सेकेंड बाद आपका कंप्लीट सेटअप हो जाता है। अब ये कैमरा स्टार्ट हो चुका है। स्टार्ट क्यों हुआ है दोस्तों? क्योंकि सिम में, याद रखना आपके सिम में इंटरनेट का रिचार्ज होना चाहिए। पहले वो सिम को आप मोबाइल पे लगा के यूट्यूब या कुछ चला के देख लेना, कहीं इंटरनेट प्रॉपर चल रहा है, उसके बाद ही आप कैमरे पे लगाना है, उसके बाद आप स्टार्ट करेंगे तो एक बार में आपका कैमरा स्टार्ट हो जाता है। देखिए यहाँ पे येलो लाइट जल रहा है, इसका मतलब आपका कैमरा लाइव है, ऑनलाइन है। अब इस कैमरे को हम मोबाइल पे कैसे देखेंगे? सबसे पहले मैं आपको आईफोन में दिखाता हूं कि आईफोन में आप अपने प्लस के वाईफाई कैमरे को इस आईफोन में कैसे देखेंगे। सबसे पहले समझते हैं। चलिए देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल पे ezykam+ के नाम से एप्लीकेशन को सर्च करेंगे आईफोन में और उसके बाद उसको इंस्टॉल कर लेंगे फटाफट। यही सेम नाम से आपको एंड्रॉइड में भी मिलेगा, चाहे आपका सैमसंग का हो या कोई भी कंपनी का एंड्रॉइड फोन है, उसमें भी सेम इसी नाम से आपको एप्लीकेशन मिलेगा। मैं उसको भी सर्च करके दिखा देता हूं। देखिए दोस्तों, आपके एंड्रॉइड फोन में भी उसी नाम से एप्लीकेशन है जो आईफोन में है, ठीक है। तो मैं अभी आपको आईफोन में दिखा देता हूं, उसी टाइप से आपको एंड्रॉइड में भी करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई कंफ्यूजन मत लेना, ठीक है। चलिए मैं फटाफट आपको करके दिखाता हूं। देखिए ये मेरा इंस्टॉल हो चुका है, इसको मैं ओपन कर लेता हूं। सबसे पहले जब आप ओपन करेंगे, कहीं आप पहले से साइन साइन इन नहीं किए हो तो पहली बार, कहीं आप पहली बार इस कैमरे को लिए हो, पहली बार cp plus के इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किए हो, तो आपको साइन अप करना है दोस्तों। साइन अप करने, साइन अप जैसे ही करेंगे आप तो आपको सिर्फ रीजन डालना है इंडिया और आपका ईमेल डालेंगे तो आपके ईमेल आईडी में आपका वेरिफिकेशन कोड आ जाता है।
देखिए दोस्तों, जैसे आप रजिस्टर्ड करेंगे और आपके मोबाइल पे जब ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के जब आप रजिस्टर करेंगे अपने आप को, उसके बाद जब लॉगिन करेंगे तो आपको इस टाइप का एनवायरनमेंट आपको दिखेगा एप्लीकेशन में। उसके बाद आपको करना है गॉट it, और यहाँ पे देखिए प्लस का साइन बना हुआ है, सिंपली आप यहाँ पे प्लस के साइन में क्लिक करेंगे, ठीक है। और अपना जो इस इस कैमरे का जो मॉडल नंबर है वो है V32G, उस मॉडल नंबर को यहाँ पे खोजेंगे। देखिए दोस्तों, ये वाला जो कैमरे का मॉडल नंबर है, देखिए यहाँ पे है CP-V32G। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे, देखिए ये स्कैन करने के लिए बोल रहे हैं आपका क्यूआर कोड। स्कैन कहाँ से करेंगे, देखिए इस कैमरे पे यहाँ पे क्यूआर कोड दिया हुआ है। देखिए इस क्यूआर कोड को हम स्कैन करेंगे फटाफट। देखिए मैं स्कैन करता हूं आपके सामने, स्कैन नाउ करता हूं, ओके करता हूं। देखिए ये स्कैन, ये देखिए स्कैन हो चुका है, ठीक है। देखिए स्कैन हो गया है, ऐड डिवाइस कर रहे हैं, कुछ एक मिनट का समय लगता है। ये क्लाउड से कनेक्टेड हो रहा है दोस्तों, आपका जो कैमरा है क्लाउड से कनेक्टेड हो रहा है, ठीक है। यानी इस, इसका जो फुटेज आप क्लाउड में भी रख सकते हैं, मेमोरी कार्ड कहीं आपके पास नहीं है तो इसके स्टोरेज को आप क्लाउड में भी रख सकते हो। करना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट टाइम जब आप किसी दूसरे डिवाइस में जब आप चलाते हैं तो सेम यूजर नेम और पासवर्ड आप डालेंगे, उसके बाद आपका ये कैमरा आपके वो मोबाइल में भी चालू हो जाएगा। तो सेम इसी कैमरे को मैं एंड्रॉयड में भी चालू करके दिखाऊंगा सेम यूजर नेम और पासवर्ड के थ्रू, ठीक है। अब नेक्स्ट मोबाइल में कैसे हम देखेंगे वो भी आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। फर्स्ट मोबाइल में तो इस टाइप का देखना है। दोस्तों ये हो गया रजिस्टर्ड। जैसी इस रजिस्टर्ड हुआ, देखिए कि इस टाइप से नाम आ गया आपका CP-V32G, इस, इसी का है स्मार्ट कैमरा। करेंगे इसको, इसको डन करेंगे। जैसी आप देखिए ये वाला जो कैमरा है वो आपका ऑनलाइन हो चुका है। अब इसका व्यू मैं दिखा देता हूं आपको। देखिए आपके सामने, देखिए ये व्यू देखिए, इसका फुटेज की क्लैरिटी आप समझ में आएगा आपको। देखिए एक फुटेज देता हूं, ये देखिए ये अभी ऑनलाइन है, ये 4G SIM के थ्रू ऑनलाइन है दोस्तों। ये देखिए ये 4G SIM के थ्रू ऑनलाइन है, आपको दिख रहा होगा। टू वे ऑडियो है, देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए दोस्तों यहाँ माइक का आवाज है, इसको बंद कर देता हूँ स्पीकर को, ठीक है। देखिए यहाँ पे माइक का आवाज है, जैसे आप माइक पे क्लिक करके होल्ड करके रखेंगे तो आप जो भी बोलेंगे, देखिए इस कैमरे से आवाज आ रहा है। देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया था इसमें सायरन का ऑप्शन है। सायरन कहाँ से होगा, देखिए यहाँ पे जब ऐसे क्लिक करेंगे आप, जैसे मेन्यू को ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक सायरन का आवाज़ दिखेगा। मान के चलो आपके कैमरे में कोई चोर आपको दिख गया, आप घर पे है रात में और आपके कैमरे में कहीं कोई चोर दिख गया आपको, ठीक है, तो आपको सायरन बजाना है तो यहीं से आप सायरन को ऑन कर सकते हैं। देखिए आपके मोबाइल कैमरे में सायरन ऑन हो जाता है विद इन सेकेंड आपके कैमरे में। देखिए तो चोर वहां से भाग जाएगा, ठीक है। तो आपके मोबाइल ऐप से ही आपके मोबाइल आप सायरन ऑन कर सकते हैं यहाँ से। फिर क्लिक करेंगे, देखिए सायरन ऑन हो गया। तो इस टाइप का सायरन का भी आवाज़ ज़बरदस्त तरीके से इस पे दिया हुआ है। इस टाइप का सायरन आप अपने कैमरे पे बजा सकते हैं। कहीं आपको लगा कि कोई चोर आया हुआ है आपके कैमरे के पास तो आप सायरन ऑन कर सकते हैं। इसमें एक ऑप्शन है जो प्लेबैक देखना है, कल कल की रिकॉर्डिंग देखना है आपको मोबाइल के थ्रू, तो देखिए प्लेबैक का ऑप्शन है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऊपर करेंगे मेनू को तो यहाँ पे प्लेबैक का ऑप्शन है। प्लेबैक में जैसे क्लिक करेंगे, देखिए दोस्तों ये आपका प्लेबैक चालू हो जाता है और इसको जैसे क्लिक करेंगे तो ये आगे बढ़ता चले जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये प्लेबैक आपका आगे बढ़ रहा है। तो ऐसा आप अपने मोबाइल पे डायरेक्ट प्लेबैक देख सकते हैं। उसके बाद आपको कहीं डेट बदलना है तो यहाँ पे जाएंगे, देखिए डेट पे आपको दिख रहा होगा दोस्तों, है ना, डेट पे यहाँ पे दिख रहा होगा सात तारीख जो है वो थोड़ा सा डार्क डार्कर साइड है। सात तारीख देखिए थोड़ा डार्क है, इसका मतलब सात तारीख को रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग है, बाकी सब फीके है, ठीक है। यानी जो फीका है उसमें रिकॉर्डिंग नहीं है, जो जो ज़्यादा डार्क है सेवन देखिए डार्क है तो सात तारीख को ही रिकॉर्डिंग है, क्योंकि अभी तो मैंने कैमरा लगाया है तो अभी की रिकॉर्डिंग ये दिखा रहा है। तो कहीं दूसरा कल मैं देखूंगा तो फिर से सात और आठ दोनों ब्लैक दिखेगा, तो सात तारीख की भी मैं रिकॉर्डिंग देख सकता हूं। तो रिकॉर्डिंग देखने के लिए एकदम ही आसान है। देखिए समय है, इसको थोड़ा सा आप ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो आपको रिकॉर्डिंग आपका बदलता हुआ दिखेगा यहाँ पे। देखिए दोस्तों प्लेबैक देखते समय इसमें आप साउंड भी ऑन कर सकते हैं, यानी जो साउंड आपका रिकॉर्ड हुआ है वही वो साउंड आपको प्लेबैक में भी सुनाई देगा। ये देखिए
आसान है प्लेबैक देखने, प्लेबैक।
अब इस कैमरे को दूसरे मोबाइल पे कैसे देखना है, चलिए उसको भी मैं बता देता हूं फटाफट। देखिए दोस्तों, आप फैमिली और फ्रेंड्स को दिखाना चाहते हो इस कैमरे को, तो उसके मोबाइल पे, एंड्रॉयड के मोबाइल पे भी आपको ezykam नाम का जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। मैं फटाफट डाउनलोड कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों डाउनलोड हो गया, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ एप्लीकेशन को। अब ये एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद एग्री करेंगे। अब फर्स्ट टाइम नहीं है दोस्तों, इसको साइन अप नहीं करना है आपको, ठीक है। अब आपको साइन इन करना है दूसरे के मोबाइल में। यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करेंगे और ईमेल आईडी डालेंगे, जो पहले मोबाइल में हमने रजिस्टर्ड किया था वो ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के डायरेक्ट हम इसको लॉगिन करते हैं। चलिए मैं लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने लॉगिन किया है इस पे। देखिए इस पे लॉगिन करने के बाद मेरे को और कोई प्रोसेस करने की जरूरत नहीं पड़ी है। देखिए दोस्तों ये आईफोन में कैमरा चल रहा है और ये एंड्रॉइड का फोन है। इस पे मैंने सिंपली लॉगिन किया है, किसी भी प्रकार का रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, डायरेक्ट लॉगिन किया हूं। तो देखिए मेरे को मेरा कैमरा दिख गया है। मैं जैसे ऑनलाइन है, ऑनलाइन में क्लिक करूंगा तो ये कैमरा देखिए इसमें भी चालू हो जाएगा। ये देखिए ये कैमरा इस पे भी चालू हो जाएगा।
तो इस टाइप के, तो इस टाइप से आप अपने कैमरे को दूसरे मोबाइल पे भी ऑनलाइन देख सकते हो, चाहे वो एंड्रॉयड का हो चाहे वो आईफोन का कैमरा। देखिए इसके, इस कैमरे, इस मोबाइल पे भी आपका कैमरा ऑन हो चुका है। तो देखिए मैंने आपको दोनों मोबाइल पे आपको ऑनलाइन करके दिखा दिया है। देखिए मैं थोड़ा सा इसको घुमाता हूँ, देखिए दोनों में, देखिए इसमें भी घूम गया, इसमें भी घूम गया, ठीक है। तो दोनों मोबाइल पे, आईफोन में भी मैंने दिखा दिया और सैमसंग के मोबाइल में भी, एंड्रॉयड में भी मैंने आपको ऑनलाइन करके दिखा दिया। तो जाइए इस कैमरे को परचेस कीजिए, इस, इस परचेस करने का लिंक नीचे में दिया हुआ है। रात में कैसे दिखता है, जैसे कलर व्यू दिखता है, ये गार्ड सीरीज का कैमरा है दोस्तों, रात में भी कलर दिखता है। देखिए मैं लाइट बंद कर रहा हूँ यहाँ पे, तो इसका नाइट विजन किस टाइप से होगा। देखिए लाइट जीरो कर दिया हूँ मैं ऑफिस का। अब देखिए इसका नाइट विजन किस टाइप से उठाता है, देखिए ये देखिए, तो नाइट में ये कलर व्यू नहीं है, ठीक है। देखिए नाइट पे मैं कलर व्यू जरूर बोला हूँ आपको, पर दोस्तों ये रात में ब्लैक एंड वाइट व्यू दे रहा है आपको, ठीक है। तो रात में ये ब्लैक एंड वाइट व्यू आपको देता है। देखिए तो रात में कलर नहीं मिलेगा आपको, रात में ब्लैक एंड वाइट व्यू मिलेगा इस पे, ठीक है। इस कैमरे पे रात पे ब्लैक एंड वाइट व्यू मिलेगा आपको, है ना। अब जैसे ही लाइट चालू कर देता हूँ मैं, देखिए ऑफिस का लाइट चालू कर देता हूँ, फिर से ये अपने आप कलर व्यू में आ जाता है। इसका मतलब ये गार्ड सीरीज का कैमरा नहीं है, है ना। तो रात को ये ब्लैक एंड वाइट दिखाएगा और लाइट रहेगा तो कलर दिखाएगा। देखिए दोस्तों ये फिर से कलर हो गया है, ठीक है। लाइट जैसे चालू किए हमने, फिर से एक कलर हो गया। तो ये रात में कलर व्यू नहीं दिखाएगा आपको, रात में ब्लैक एंड वाइट ही व्यू दिखाएगा। तो मैं आपको नाइट विजन का भी फुटेज यहाँ पे दिखा दिया हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि ये एक दिन में कितना मेमोरी कार्ड कंज्यूम कर रहा है और क्या-क्या फीचर इसके अंदर इनबिल्ड है। तो नेक्स्ट वीडियो को आप इंतजार करिए। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बता देना दोस्तों। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद।